रात का समय था। राजेश्वर की दुकान में आज काफ़ी भीड़ थी, इसलिए उसे दुकान में बेहद देर हो गई थी। दो बार उसकी पत्नी सीमा का फ़ोन भी आ गया था। रात के साढ़े दस बजे उसे ग्राहकों से फुर्सत मिली। राजेश्वर अपनी दुकान का शटर बंद कर ही रहा था, तभी एक बहुत ही खूबसूरत लड़की, जिसके लंबे लंबे और काले घने बाल थे, वो अपनी स्कूटी से उसकी दुकान पर आकर रुकी। भैया, एक मिनट एक मिनट, एक शैम्पू लेना है, शैम्पू है क्या?
है तो लेकिन अब बहुत रात हो गई है, कल आकर ले लीजिएगा।
भैया, प्लीज़ दे दीजिए ना। राजेश्वर का मन तो नहीं था फिर से दुकान खोलने का, क्योंकि उसकी पत्नी ने दो बार कॉल किया था और वो काफ़ी गुस्सा भी कर रही थी, क्योंकि आज उसकी शादी की सालगिरह थी। फिर भी ग्राहक को इस तरह लौटाना भी ठीक तो नहीं था, इसलिए राजेश्वर ने एक बार फिर से दुकान खोली और लड़की को शैम्पू दे दिया।
ये लीजिए आपका शैम्पू।
उस लड़की ने राजेश्वर के हाथों से शैम्पू लिया, उसके ढक्कन को खोला और राजेश्वर से बोला, एक पानी का बोतल भी दे दीजिए। राजेश्वर को उस लड़की पर बहुत गुस्सा आया, क्योंकि वो जल्दी में था और वो लड़की उससे एक के बाद एक और सामान मांग रही थी।
अरे आप समझती क्यों नहीं? मुझे देर हो रही है, अब मैं आपको और कुछ नहीं दे सकता हूँ।
प्लीज़, सिर्फ़ एक बोतल पानी दे दीजिए, फिर मैं कुछ नहीं मांगूँगी। राजेश्वर ने एक बोतल पानी लाकर उस लड़की को दिया, लेकिन उसके बाद उस लड़की ने जो हरकत की, उसे देखकर राजेश्वर को लगा कि वो कोई पागल है।
अरे अब ये क्या कर रही हो? इस पानी से अपने बाल गीले क्यों कर रही हो?
तू देखता जा, तुझे अभी समझ आ जाएगा। उसके बाद उस लड़की ने शैम्पू की बोतल खोली और पूरी की पूरी शैम्पू अपने सिर पर उड़ेल ली।
अरे तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? ये कोई शैम्पू करने की जगह है?
लेकिन वो लड़की राजेश्वर की बातों पर बिना कोई ध्यान दिए शैम्पू करने लगी। लेकिन अगले ही पल जो हुआ उसे देखकर राजेश्वर के मुँह से चीख निकल गई।
आ, ये कैसे हुआ?
असल में शैम्पू करने के बाद उस लड़की के सारे के सारे बाल नीचे ज़मीन पर गिर गए और वो गंजी हो गई।
अरे ये क्या हुआ? इस लड़की के बालों को ये क्या हो गया? ये ये गंजी गंजी कैसे हो गई?
राजेश्वर आश्चर्य के मारे उस लड़की को देख ही रहा था, तभी उस लड़की का चेहरा सुंदर से बदसूरत होने लगा और वो एक चुड़ैल में बदल गई। नहीं छोड़ूँगी मैं, किसी को नहीं छोड़ूँगी, मार दूँगी, तुम सारे बेईमानों को मार दूँगी। ये कहकर चुड़ैल बनी वो लड़की राजेश्वर का गला दबाने लगी।
अरे छोड़ो मुझे, छोड़ो, मैंने क्या किया है? तुम मेरा गला क्यों दबा रही हो? अ, अ।
तुमने क्या किया है? तुमने तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की है। अब मैं तुम लोगों को बर्बाद कर दूँगी। ये कहकर उस लड़की ने राजेश्वर को हवा में बहुत ऊपर उछाल दिया। काफ़ी ऊंचाई से गिरने के कारण उसकी मौत हो गई। <laughs> मार दिया मार दिया मैंने। अब मेरा शिकार कोई और होगा। <laughs> उसके बाद उस लड़की ने उस दुकान में जितनी भी शैम्पू की बोतलें थीं, उसे खोलकर उसके शैम्पू की दुकान में गिराने लगी। पूरी दुकान शैम्पू शैम्पू हो गई। अगली सुबह उस दुकान के बाहर पुलिस की गाड़ी खड़ी थी और राजेश्वर की पत्नी अपने पति के मृत शरीर के पास दहाड़े मार मार कर रो रही थी। ये क्या हो गया? क्या हो गया ये? किसने मार दिया मेरे पति को? किसने मार दिया? पुलिस वाले पूरी तहकीकात कर रहे थे। उन्हें बहुत आश्चर्य हो रहा था कि दुकान में कोई लूटपाट नहीं की गई है। पैसों का गल्ला भी पूरी तरह भरा हुआ था। फिर किसने राजेश्वर की हत्या कर दी? हालाँकि दुकान में गिरी शैम्पू की बोतलों का रहस्य उन्हें समझ नहीं आ रहा था।
मुझे समझ नहीं आ रहा है कि आखिर शैम्पू की ही बोतलों को क्यों खोला गया और केवल शैम्पू की बोतलों को ही क्यों बर्बाद किया गया। अर्जुन सर, यहाँ से तो पैसे भी लूटे नहीं गए हैं। हाँ दीनानाथ, यही गुत्थी तो मैं सुलझा नहीं पा रहा हूँ।
लेकिन ये तो अभी शुरुआत थी। उस शहर में तो हत्याओं का सिलसिला शुरू होने वाला था। हर दूसरे दिन किसी न किसी जनरल स्टोर के मालिक की इसी तरह हत्या होने लगी और उसकी दुकान में रखी शैम्पू की बोतलों को उसी तरह बर्बाद किया गया, जैसे राजेश्वर की दुकान की शैम्पू की बोतलों को किया गया था।
कौन है ये सीरियल किलर? क्या चाहता है वो? आखिर उसकी जनरल स्टोर की दुकान के मालिक से क्या दुश्मनी है और वो शैम्पू की बोतलों को क्यों बर्बाद कर रहा है?
कुछ दिन ऐसे ही बीते। पूरे शहर में दहशत का माहौल था। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो कौन साइको किलर है जो इस तरह बेधड़क हत्याओं को अंजाम दिए जा रहा है। इंस्पेक्टर अर्जुन पूरी शिद्दत से इस केस की तह में जाने की कोशिश कर रहा था।
इन हत्याओं को रोका नहीं गया तो यह शहर शमशान बन जाएगा सर। लेकिन कौन है वो जो इस शहर को शमशान बनाने पर तुला हुआ है?
कुछ दिनों के बाद की बात है। एक रात रोशनलाल अपनी शैम्पू की फैक्ट्री से बाहर निकल रहा था। तभी पुलिस की कई गाड़ियाँ सायरन बजाती हुई उसकी फैक्ट्री के बाहर आ खड़ी हुई। इंस्पेक्टर अर्जुन अपनी जीप से उतरा और रोशनलाल से बोला,
रोशन लाल, बंद कर दो इस शहर में हत्याओं का सिलसिला, बंद कर दो। सर, ये ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने किसकी हत्या की? अरे मैं तो एक मामूली बिजनेसमैन हूँ और मैं अपनी छोटी सी शैम्पू की फैक्ट्री पूरी ईमानदारी से चलाता हूँ। रोशन लाल, ज़्यादा भोले मत बनो, तुम्हारी ईमानदारी का फल ये शहर भुगत रहा है।
रोशनलाल एक बहुत ही धूर्त और मक्कार किस्म का बिजनेसमैन था। उसे रातों रात अमीर बनना था। उसने शैम्पू की फैक्ट्री लगाई और उस शैम्पू में मिलावट करने लगा और उसे नामी कंपनियों की बोतल में भरकर मिलावट की हुई शैम्पू की बोतलों को वो शहर के दुकानदारों को कम दामों पर सप्लाई किया करता था।
अरे भैया पागल हो क्या है? इतने कम दामों में शैम्पू बेच रहे हो? पहले तो यही ब्रांड इतना महँगा मिलता था, और अब आधे दामों में? मैं पागल नहीं हूँ सेठ जी। बस उस ब्रांड और इस ब्रांड में थोड़ा सा अंतर है। मतलब पैकेजिंग वही है, बस अंदर का माल थोड़ा सा <laughs> समझ रहे हैं ना? अरे किसी को पता लग गया कि तुम मिलावट वाली शैम्पू बेच रहे हो तो अरे आप भी ना, है? किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। हाँ। <laughs>
कुछ दुकानदार भी रोशनलाल के दिए लालच में आ गए और उससे कम दामों में शैम्पू खरीदते और उसे अधिक दामों पर बेचते। इससे उन्हें कई गुना मुनाफा होता। लेकिन कई दुकानदारों ने उसे बाहर का रास्ता ये कहते हुए दिखा दिया कि उन्हें बेईमानी के पैसे नहीं कमाने हैं। दूसरी ओर रोशनलाल को भी बहुत ऑर्डर मिलते। लोगों को जरा भी शक नहीं होता क्योंकि वो तो ब्रांड वाले शैम्पू ही खरीदते। अब उन्हें क्या पता कि अंदर ब्रांड के नाम पर क्या घोटाला।
अगर मेरी कमाई इसी तरह होती रही तो एक दिन मैं इस शहर का, मैं तो इस देश का सबसे अमीर आदमी बन जाऊँगा। <laughs>
लेकिन नकली प्रोडक्ट तो नकली ही होते हैं ना। एक दिन की बात है, रामेश्वरी नाम की एक लड़की जिसके बाल बहुत ही खूबसूरत थे, इतने खूबसूरत कि जो भी उसके बाल देखता वो उसका दीवाना हो जाता। वाह रामेश्वरी, तेरे बाल कितने खूबसूरत हैं यार, काश मेरे बाल भी ऐसे होते, घने मुलायम काले और लंबे। रामेश्वरी से ज्यादा उसके बालों की चर्चा हर ओर होती, चाहे वो कॉलेज हो या कोई पार्टी। बहरहाल रामेश्वरी के बालों की खूबसूरती ने मयंक नाम के लड़के को उसका दीवाना बना दिया और उसने एक दिन उसे प्रपोज करते हुए कहा कि
रामेश्वरी, मैं जीवन भर तुम्हारे बालों की लटों से खेलना चाहता हूँ, तुम्हारी जुल्फों की छांव में रहना चाहता हूँ। I love you. क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
रामेश्वरी ने अपनी हामी भर दी। उन दोनों की शादी तय हो गई। लेकिन शादी के पांच दिन पहले की बात है। रामेश्वरी अपने बालों को शैम्पू से धो रही थी। ये शैम्पू वो कल ही मार्केट से लेकर आई थी, लेकिन उसे क्या पता था कि ये नकली शैम्पू उसके बालों के साथ क्या करने वाला है। उसने शैम्पू को बालों में लगाया और जैसे ही उसने अपने बालों को धोया, उसके सारे के सारे बाल जमीन पर आ गिरे। ये ये क्या हो गया मेरे बालों को? मैं मैं गंजी हो गई। जरूर इस शैम्पू में कोई मिलावट थी। रामेश्वरी आईने में अपना मुंह देखकर बार बार रोए जा रही थी। ये क्या हो गया? पांच दिन बाद मेरी शादी है। मयंक को ये पता लगा तो कहीं मेरी शादी न टूट जाए, लेकिन मुझे उसे बताना तो होगा। रामेश्वरी ने मयंक को सारी बातें बताई और अपनी फोटो खींचकर उसे मोबाइल पर भेज दी। मयंक ने जैसे ही उस फोटो को देखा,
अरे ये कितनी बदसूरत लग रही है। मैं ऐसी बदसूरत लड़की से शादी नहीं कर सकता।
रामेश्वरी की शादी टूट गई। रामेश्वरी की शादी टूटने की बात से उसे गहरा सदमा लगा और उसने आत्महत्या कर ली। मरते ही वो चुड़ैल बन गई।
मेरी शादी उस नकली शैम्पू के कारण टूटी। अब मैं इस शहर से शैम्पू का नामो निशान मिटा दूँगी और इन नकली शैम्पू बेचने वालों का भी। रामेश्वरी उसी गुस्से के कारण हत्याएँ करने लगी, लेकिन एक रात जब वो एक जनरल स्टोर के मालिक को मारने के लिए घुसी, तभी उसका सामना इंस्पेक्टर अर्जुन से हुआ। उसने उसे समझाया।
रामेश्वरी, इन हत्याओं से तुम्हें भले ही शांति मिलती हो, लेकिन तुम्हें मुक्ति कभी नहीं मिलेगी। हिंसा का रास्ता विध्वंस की ओर ले जाता है। माना कि तुम्हारे साथ गलत हुआ, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे के सारे दुकानदार गलत हैं। सारे के सारे दुकानदार नकली शैम्पू बेचते हैं।
रामेश्वरी को अपनी भूल का एहसास हुआ। वो भी मुक्त होना चाहती थी, इसलिए उसने अर्जुन से वादा किया कि वो और लोगों को नहीं मारेगी, लेकिन उन्हें भी नकली सामान बेचने वालों पर नज़र रखनी होगी।
तुम बिल्कुल फ़िक्र मत करो रामेश्वरी। मैं इस शहर से नकली सामान बेचने वालों का सफाया कर दूँगा। मैं वादा करता हूँ तुमसे।
इंस्पेक्टर अर्जुन ने अपना वादा निभाया और शहर के सबसे बड़े मिलावटखोर को जेल की सलाखों के पीछे भेजा। उस दिन के बाद से कोई भी अप्रिय घटना उस शहर में नहीं घटी। पिछले तीन महीनों से दुर्जन सिंह काली पहाड़ी के काले जंगल के पास इमली के पेड़ के नीचे अपनी आँखें बंद किए एक ऐसी चुड़ैल को प्रसन्न करने के लिए तपस्या कर रहा था, जिसे प्रसन्न कर लेने का मतलब था तबाही, लगातार तबाही। और सबसे बड़ी बात ये थी कि उस चुड़ैल को काबू में करने के लिए कोई हथियार अब तक बना ही नहीं था। वो चुड़ैल थी पाद मारने वाली चुड़ैल।
पाद मारने वाली चुड़ैल आजा, पाद मारने वाली चुड़ैल आजा। एक बार आजा आजा आजा, एक बार आजा आजा आजा।
तीन महीनों से उसने अन्न का एक दाना भी नहीं खाया था। दुर्जन सिंह के गुरु ने उसे पाद मारने वाली चुड़ैल की आराधना करने के लिए कहा था, क्योंकि एक वही थी जो दुर्जन सिंह को सफलता दे सकती थी। एक दिन की बात है, दुर्जन सिंह आँखें बंद किए तपस्या में लीन था, तभी बहुत ज़ोर के पाद की आवाज़ आई। आवाज़ इतनी ज़ोर की थी कि दुर्जन सिंह के आसपास धूल का तूफ़ान सा उड़ने लगा और एक भयानक बदबू वहाँ फैल गई।
बदबू? अरे ये बदबू कहाँ से आने लगी है? कितनी भयानक बदबू है। कहीं मैं बेहोश ना हो जाऊँ। अगर मैं बेहोश हो गया तो फिर मेरी तपस्या अधूरी रह जाएगी।
दुर्जन सिंह अपनी आँखें बंद किए ये सब सोच ही रहा था, तभी उसके कानों में एक आवाज़ आई। दुर्जन सिंह दुर्जन सिंह, अपनी आँखें खोल, मैं आ गई हूँ। आँखें खोल, मैं तेरी तपस्या से बहुत प्रसन्न हूँ। दुर्जन सिंह ने जैसे ही अपनी आँखें खोली तो उसने देखा कि एक पाद मारने वाली चुड़ैल उसके सामने खड़ी है। उसके हाथों में कई सारी मूलियाँ हैं। थोड़ी थोड़ी देर में वो उन मूलियों को खाती है और पाद मारती है। पाद की बदबू इतनी भयानक होती है कि दुर्जन सिंह का उल्टी करने का मन होने लगता है, लेकिन वो ये बात पाद मारने वाली चुड़ैल से नहीं बोल सकता। यूँ आँखें फाड़ फाड़ कर क्या देख रहा है दुर्जन सिंह? बता, क्या चाहिए मुझसे? जल्दी बोल।
पाद मारने वाली चुड़ैल, मुझे अपने दुश्मन पर विजय चाहिए।
कौन है तेरा दुश्मन? मुझे उसके बारे में विस्तार से बता।
चुड़ैल की बात सुनकर दुर्जन सिंह शुरू से कहानी बताता है। आधी रात का समय था। बाजीगरपुर की जनता नींद के आगोश में थी। राजा वीर सिंह के राजमहल के बाहर राज्य के कुछ सैनिक पहरा दे रहे थे। तभी अचानक जोरों की बिजली कड़की।
क्या बात है शामेंद्र, आज बिन बादल बारिश होने वाली है क्या? लगता तो कुछ ऐसा ही है।
वो अभी बातें कर ही रहे थे कि आकाश से आग के बड़े बड़े गोले नीचे ज़मीन पर गिरने लगे।
शामेंद्र, ये आग के गोले आसमान से कहाँ से गिरने लगे? गिरीश, खतरे का घंटा बजाओ, लगता है शत्रु सेना ने फिर से हमला किया है।
इधर आसमान से गिरने वाला वो गोला किसी सैनिक पर गिरता तो कभी किसी के घर पर। हर ओर चीख पुकार मच गई। भागो भागो, जल्दी भागो, नहीं तो सारे जल के मर जाएँगे। राजा वीर सिंह ही अब हमें इस नई मुसीबत से बचा सकते हैं। बाजीगरपुर में राजा वीर सिंह का शासन था। बहुत ही प्रतापी और प्रजा से प्रेम करने वाले राजा थे वीर सिंह। लेकिन वीर सिंह के राज्य पर दुर्जन सिंह नामक दूसरे राजा की नज़र थी। इसका सबसे बड़ा कारण था वीर सिंह के राज्य में पाया जाने वाला भरपूर सोना।
सेनापति, मुझे वीर सिंह का झुका हुआ सिर चाहिए, किसी भी कीमत पर। जब तक उसका झुका सिर हमारे कदमों में नहीं होगा, हम बाजीगरपुर की उस अमूल्य संपदा के मालिक नहीं हो पाएँगे, जिसके हकदार सिर्फ़ हम हैं।
दुर्जन सिंह मायावी राजा था। उसने कई जादुई शक्तियों को अपने कब्जे में कर रखा था। उनकी शक्तियों की बदौलत वो किसी तरह वीर सिंह को हराकर बाजीगरपुर में अपनी सत्ता कायम करना चाहता था। राजा वीर सिंह तक जैसे ही ये खबर पहुँची, वो आग बबूला हो गए।
इतनी बार हमारे हाथों दुर्जन सिंह ने पराजय का मुँह देखा है, लेकिन हर बार वो फिर से युद्ध करने चला आता है। इसका स्थायी समाधान मुझे करना ही होगा।
वीर सिंह के पास भी बहुत सारी शक्तियाँ थी। उसने तीर निकाला, उसे अपने मस्तक से लगाया और आसमान की ओर छोड़ दिया। पल में ही वो एक तीर कई सारे तीरों में बदल गया और आकाश से उन गिरते गोलों को नष्ट करना शुरू कर दिया। कुछ ही पलों में सब कुछ शांत हो गया। बाजीगरपुर की जनता ने चैन की सांस ली, लेकिन दुर्जन सिंह का चैन उड़ गया।
एक बार फिर से पराजय का स्वाद हमें चखना पड़ा है। एक बार फिर से सेनापति, हमें उस वीर सिंह की वीरता को धूल चटाने के लिए कोई और अन्य उपाय करना होगा।
दुर्जन सिंह अपनी दुर्जनता से बाज नहीं आया। उसने फिर से शैतानी ताकतों का सहारा लिया। उन शैतानी ताकतों के ज़रिए उसने फिर से बाजीगरपुर पर हमला किया। उसने कभी कटे हुए सिर की बारिश वहाँ करवाई, लेकिन वीर सिंह ने हर संकट से अपनी प्रजा को बचा लिया। अच्छा तो ये है तुम्हारी कहानी।
मेरे गुरुदेव ने बताया है कि वीर सिंह की एक बहुत बड़ी कमज़ोरी है, और वो कमज़ोरी है उसे पाद की बदबू से बहुत नफरत है। ज़्यादा देर वो उसकी बदबू बर्दाश्त नहीं कर सकता। बदबू के कारण वो अपनी सारी शक्ति भूल सकता है, लेकिन मामूली पाद से हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इसलिए गुरुदेव ने आपको, यानी पाद मारने वाली चुड़ैल को प्रसन्न करने को कहा।
पाद मारने वाली चुड़ैल ने दुर्जन सिंह से वादा किया कि जल्द ही वो बाजीगरपुर का राजा होगा और वहाँ के सारे सोने का स्वामी वो होगा। उसके बाद पाद मारने वाली चुड़ैल ने एक छोटी सी चींटी का रूप बनाया और रात के समय वीर सिंह के महल में प्रवेश कर गई। चुड़ैल चींटी के आकार की थी, इसलिए उसने पहरेदारों की नज़र बचाकर वीर सिंह के शयन कक्ष में प्रवेश कर लिया। वीर सिंह उस समय गहरी नींद में थे। वो उनके पलंग पर चढ़ गई, फिर धीरे धीरे अपने असली रूप में आ गई। राजा वीर सिंह, अब देख मेरी पाद का कमाल। उसके बाद उस चुड़ैल ने ज़ोर की पाद मारी। पाद का स्वर इतना तीव्र था, पाद की आवाज़ के कारण वीर सिंह की नींद खुल गई। ये देखकर चुड़ैल वहाँ से गायब हो गई। वीर सिंह बिस्तर पर उठकर जैसे ही बैठे, उनकी नाक में पाद की गंदी बदबू प्रवेश कर गई।
कितनी खराब बदबू है, मुझसे तो सांस भी नहीं लिया जा रहा।
वीर सिंह के सामने वो चुड़ैल हँसते हुए आ गई। <laughs> वीर सिंह, मेरी पाद से कोई भी नहीं बच सका है, कोई भी नहीं। चुड़ैल की पाद की दुर्गंध से राजा वीर सिंह अपने सोचने समझने की शक्ति खो बैठे और बेहोश हो गए। चुड़ैल ने उन्हें तुरंत जंजीरों में बांधा और अपनी पीठ पर उठाकर ले जाने लगी। जैसे ही वो शयन कक्ष के बाहर निकली, वीर सिंह के सिपाहियों की नज़र उस पर पड़ी।
ये कौन है? ये हमारे राजा को कहाँ ले जा रही है? हमारे राजा तो बेहोश हैं। इस चुड़ैल ने ऐसा क्या कर दिया जो हमारे सर्वशक्तिशाली राजा बेहोश हो गए? हमें अपने राजा की मदद करनी पड़ेगी। ए चुड़ैल, हमारे जीवित रहते हुए तुम हमारे राजा को नहीं ले जा सकती। इन्हें तत्काल छोड़ दो, नहीं तो मरने के लिए तैयार हो जाओ।
सिपाहियों की बात सुनकर चुड़ैल ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। <laughs> तुम लोग मुझे रोकोगे पाद मारने वाली चुड़ैल को? रुको, मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। ये कहकर चुड़ैल ने मूली खाकर ज़ोर की पाद मार दी। उसकी पाद से हर तरफ़ खलबली मच गई। जो भी उसकी पाद सूंघता वो बेहोश हो जाता। चुड़ैल ने राजा वीर सिंह को पकड़कर दुर्जन सिंह के हवाले कर दिया। दुर्जन सिंह ने उसे सलाखों के पीछे डलवा दिया। उसने बाजीगरपुर और वहाँ के स्वर्ण भंडार पर कब्जा कर लिया।
मेरी वर्षों पुरानी अभिलाषा पूरी हुई। अब ये स्वर्ण भंडार मेरा है और बाजीगरपुर भी मेरा।
उसके बाद दुर्जन सिंह वहाँ की प्रजा पर बहुत जुल्म करने लगा। कोई उसकी बात अगर नहीं मानता तो वो उसे पाद मारने वाली चुड़ैल के साथ कमरे में बंद कर देता। पाद मारने वाली चुड़ैल कमरे के अंदर इतने पाद मारती, इतने पाद मारती कि वो आदमी मजबूर होकर राजा की बात मान लेता। सारी प्रजा त्राही त्राही कर रही थी। राजा वीर सिंह की पत्नी रानी चमेली, जो छिपकर जंगलों में रह रही थी, इन सब बातों से बहुत परेशान थी और वो किसी भी तरह से राजा वीर सिंह को आज़ाद करा के दुर्जन सिंह के अत्याचार से बाजीगरपुर की प्रजा को भी मुक्ति दिलाना चाहती थी। एक दिन की बात है, एक गुप्तचर बहुत ही अच्छी खबर लेकर उसके पास आया।
महारानी की जय हो। महारानी, बहुत ही शुभ समाचार है। हमारे वैद्य जी ने पाद मारने वाली चुड़ैल का काठ ढूंढ निकाला है। वो स्वयं थोड़ी देर में आकर आपसे मिलने वाले हैं।
थोड़ी देर बाद राजवैद्य हाथ में एक बड़ी सी शीशी लेकर महारानी के पास आए।
राजवैद्य जी, ये बोतल में क्या है? गुप्तचर तो बता रहा था कि आपने पाद मारने वाली चुड़ैल का काट खोज निकाला है।
जी महारानी जी, ये बिल्कुल सत्य है। इस बोतल में इत्र है।
इत्र? ये क्या होता है?
महारानी जी, ये फूलों से बनता है और इसमें मीठी सुगंध होती है। पाद मारने वाली चुड़ैल की बदबू को इसी से काटा जा सकता है।
उसके बाद महारानी ने उस बोतल को लिया और वो स्वयं ही छिपती हुई दुर्जन सिंह के कैद खाने तक पहुँची और महाराज वीर सिंह के ऊपर उस इत्र का प्रयोग किया। फिर महारानी ने सारी कहानी उन्हें बताई। महाराज अपनी प्रजा के लिए बहुत ही चिंतित हो गए। उन्होंने महारानी के हाथों से इत्र की शीशी ली और दुर्जन सिंह के पास जा पहुँचे।
दुर्जन सिंह, अब तू नहीं बचेगा। तूने बहुत जुल्म किए हैं मेरी प्रजा पर।
लेकिन वीर सिंह के वाक्य को पूरा करने के पहले ही पाद मारने वाली चुड़ैल वहाँ गई और उसने मूली खाकर ज़ोर से पाद मार दिया। लेकिन वीर सिंह तैयार थे। उन्होंने इत्र तुरंत वहाँ छिड़क दिया। पूरा माहौल खुशबूदार हो गया। उस खुशबूदार माहौल में पाद मारने वाली चुड़ैल का दम घुटने लगा। उसे देखकर महाराज वीर सिंह ने अपनी शक्ति का प्रयोग कर उसे चींटी में बदल दिया और एक डिब्बी में बंद कर दिया।
दुष्ट, तूने मेरे सबसे बड़े हथियार को कैद कर लिया। मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा।
लेकिन वीर सिंह दूर हट गए और अपनी तलवार से दुर्जन सिंह का गला काट दिया। फिर उस डिब्बी को मिट्टी के नीचे दबा दिया। सारी प्रजा को दुर्जन सिंह समेत पाद मारने वाली चुड़ैल दोनों से मुक्ति मिल गई। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।